क्या विस्तार करने का तो।
देखिए, मैं uttarakhand में आपसे भी कहूंगा हमारी मदद करो, और जो जो लोग सुन रहे हैं, हमारी कोशिश जारी रहेगी कि समाजवादी पार्टियां बने और संगठन जो भी है उसके संगठन और मजबूत दिखाई दे, क्योंकि हमारा और uttarakhand का रिश्ता बहुत मजबूत है। ये उत्तर प्रदेश का ही हिस्सा है। जब नेताजी मुख्यमंत्री रहे ये उत्तर प्रदेश का हिस्सा था, नेताजी उस समय मुख्यमंत्री थे। और मुझे याद है जब आदरणीय नारायण दत्त तिवारी जी को नेताजी ने कहा कि कहाँ uttarakhand में आप रह रहे हो, आपका स्थान तो लखनऊ है, आपको सम्मान ज्यादा लखनऊ में मिलेगा। और आपको याद होगा कि उस समय नारायण दत्त तिवारी जी इसी uttarakhand को छोड़कर के लखनऊ में रहने लगे थे। और सबसे ज्यादा विकास अगर किसी ने किया था, नारायण दत्त तिवारी जी ने किया था। उस समय उत्तर प्रदेश ने मांग की थी कि जो पॉलिसी आपने uttarakhand के लिए दी है और बनाई है उसे उत्तर प्रदेश को भी जोड़ा जाए, लेकिन नहीं जोड़ा गया था। आज स्थिति क्या है, सब कारखाने बंद हो गए। क्या यही सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, या यही जो हमारे यूएन के गोल्स हैं जिसमें हमें एजुकेशन में, हेल्थ में, एनवायरमेंट में, पॉल्यूशन में, अब तो कॉप 29 की बैठक हो रही है। इन भारतीय जनता पार्टी वालों से पूछो, कॉप 29 जो हुआ है एनवायरमेंट को लेकर के चिंता जो व्यक्त की है दुनिया ने, uttarakhand में क्या हो रहा है? uttarakhand के जो पहाड़ के लोग होंगे या जो पर्यावरण के प्रति अपना लगाव रखते हैं, प्रेम रखते हैं, वो जानते होंगे कि पर्यावरण को भी सबसे ज्यादा बर्बाद अगर कोई कर रहा है तो भारतीय जनता पार्टी के लोग कर रहे हैं। और मां गंगा की कसम खा के गए थे, मां गंगा का हाल क्या है याद होगा। यहां पर एक भूख हड़ताल में बैठे थे अग्रवाल जी, उन्हें कोई पूछने नहीं आया था, उनकी जान चलेगी बेचारे उनकी। उनका पत्र अगर आप लोग पढ़ लेंगे, अगर उनका पत्र अगर कोई पढ़ लेगा और जिसको मां गंगा से प्रेम होगा, वो एक भी वोट भारतीय जनता पार्टी को नहीं दे सकता, एक भी वोट भारतीय जनता पार्टी को नहीं दे सकता है। उन अग्रवाल जो आईटीआई, आई, सॉरी, कानपुर, कानपुर आईआईटी के प्रोफेसर थे, उन्हें जो आश्वासन bjp ने दिया था और जो उन्होंने पत्र प्रधानमंत्री जी को लिखा था, bjp के लोगों ने उनका एक भी कहना नहीं माना। और मां गंगा या मां यमुना का क्या हाल है uttarakhand और पूरा उत्तर प्रदेश, दिल्ली से लेकर के बंगाल तक के लोग जानते हैं। तो जो मां गंगा से झूठ बोल सकते हैं उनको आज नहीं कल नहीं परसों सजा मिलेगी ही मिलेगी।